दुनिया बार देविच हर दिन दो अरब कपतो वी वद कफी पीती जान दी है सिरफ ब्रिटेन देविची 9 करोड कप हर दिन कफी दा इस्तेमाल होनदा मौजूदा समय देविचे सुवेर तो लेके शाम तक कफी पीती जान दी है ये पौधा तेजी देनाल वद दा सी तेजी देनाल फैल दा सी पर हौली हौली लोका दा त्यान इस पौधे वल गया। फेर लोकाने मैसुश कीता के कौफी दे बीजानू यानि के इस पोद्धे दे बीजानू पुनननने नाल पीसरन नाल इसनू पीन दे इस्तेमाल विच लेंदा जा साकता है ते हौली हौली कौफी पीन वालेंदे विच is दीचर्चा छिडण लगी ते इसे तरीके देनाल हॉली हॉली कॉफी हर किसे दा स्वाद विच चड़ दी गई ब्रिटेन दे विच पहला कॉफी हाउस सन्सोला स्वक विंजा दे विच खोल लिया गया सी उस तो बाद हॉली हॉली लंडन दे विच कॉफी हाउस बनने शुरू हो गए ते फेरे कॉफी कारोबारियां दे लई, बैंकर्स दे लई, सहित कारां दे लई, अड़ियां दे वेच इस्तेमाल करनवाली सब तो प्यारी ड्रिंक बंडी कई कॉफी नू पलुटो दी डाइट ड्रिंक भी क्या जानता है कॉफी दा इस्तिमाल राजनिती दे विछ वी हुंदा सी, लोगे कठे हुंदे सान, समागमा दे विछ बैठ दे सान, कॉफी पिन दे सान, ते राजनिती कर दे सान शायद इसे डरतो चारलस टू ने कॉफी नुएक वार बैन करन दी वी कोशिश कीती सी फिर हॉली हॉली कॉफी हाउसेज दे वेच लोग ग्रहकां दे लई, किताबां, अकबारां ते मैगजन्स भी खरीदन लगे कॉफी साहितकारां दे लई, पढ़न वालेयां दे लई, पहली पसांद बनन लगे लोग कॉफी पिन दे, नाल मैगजन्स पढ़ दे, किताबा पढ़ दे, अकबारा पढ़ दे, डिसकशन्स करते कई जगा ते कॉफी पैनी दे विच मिल दी सी जिस कारण जिस जगा दे उते कॉफी पैनी च मिल दी सी उसे जगा नो पैनी युनिवस्टी दे नाम नावी जाने आ जान लगा हाला कि उस विले काफी हाउ सिर्फ मर्दा दे ले सान और काफी नो सब तो ज्यादा मर्दी पीन दे सान और काफी मर्दा दे ही के डाइट बान चुकी सी जदो कोई चीज मशूर हुन दी है ता उस उते कई वड़े वड़े इलजाम भी लग देने काफी दे उते वी वड़े इलजाम लगे सब तो पहला इलजाम 1674 दे विच लग गया जदो एक आ गया के काफी मर्दा दे विच नपून सकता लियों दी है हाला की कईयां दे दावे इस तो उल्ट वी सान कई ये वी केंदे सान के जिननी ज्यादा काफी पीवांगे और पूर्षता नू वदों दी है बहुत सारे लोकानू काफी दा स्वाच चंगा वी नहीं सी लाग दा पर ब्रिटेन दे विच कॉफी दा इस्तेमाल चाव आंकीता जान दा सी जिस विच चीनी ते दुद मिक्स करके बनाई जान दी सी 18 सदी तक आंदे आंदे कॉफी हर के सदी पहली पसांद बनन लग गई कॉफी का अपनी चंगी जगा स्थापत वी कर चुकी सी कॉफी कॉफी हाउस तो निकल के आम लोकां दे करां विच पहुँच चुकी सी 19 सदी दे विच कॉफी दा स्वाद कईयानों बिल्कुल पसांद नहीं सी और इदा स्वाद बिल्कुल अलग वी सी पर इटली ने एस्प्रेसो मशीन लेके आंदी जिस नाल कॉफी होरवी जादा लोक पर ये होन ला कई एस मशीन दे वेच पाणी दे नाल बीज़ानों को ओलके पीस के जड़ी कॉफी त्यार हुंदी सी और कॉफी हर किसे दी पहली पसांद बढ़न लगी इस तो बाद कॉफी इना मशीन दे सदका अपने एक नवी जगा टायम कर चुकी सी इटली दी मशीन वाली कॉफी दा कल्चर इना चमचमांदिया मशीन दे कारण हर जगा दे वेच फैलन लगा पिछले वी साल दे वेच कॉफी दे कई स्वाद बजार वेच आचुके ने अलग यग स्वाद ने अलग यग फ्लेवर ने और हर किसे दि अपनी पहली पसांद कॉफी बाण चुकी है कॉफी पीन दा तो आर तरीका भी बदल चुक्की है आज का लोग कॉफी नो हत्था देविच Daных लेके गलियां महलने देविच तुरेजां दे कॉफी पीन देने एक स्टेटस सिंबल बान चुकी है लोग आपस दे विच गल बात करन दोरान कॉफी पीन देने कॉफी पीना कॉफी पलोना एक स्टेटस बान चुकी है इस तुलावा पिछले कुछ साला दे वेच समाच ते कॉफी दोनों काफी अग्ये निकल चुके ने पर इना दे विचो एक चीज नहीं बदली, ओ है कॉफी दा मशूर होना। कॉफी आज लोगकांद विचे कुलन मिलन दा एक माधियम बन चुकी है। कॉफी पीना ते कॉफी पलोना काफी कूल मनने आजान्द है। एसी कॉफी दाते हास तो हड़े इस देबार एक एक कमेंट ने सानू कमेंट करके जरूर दसना ते जुड़े रहो एचसन टीवी देना।